शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। सुनते हैं सिक्सटीन्थ जुलाई 72 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की Avyakt murli का टाइटल है, स्वच्छ और आत्मिक बल वाली आत्मा ही आकर्षण मूर्त है। आज की Avyakt Vani में प्यारे बाप दादा ने बताया, नामी ग्रामी एक्टर्स, उनकी मुख्य तीन कौन सी बातें होती हैं, लौकिक में व अलौकिक में। और दूसरा बाबा ने कहा कि बच्चे, कौन सी आत्मा सर्व को अपनी तरफ आकर्षित करती है। और तीसरा बाबा ने बताया किन किन बातों में हमें एक्यूरेट होना चाहिए। तो सुनते हैं प्यारे बाप दादा के महावाक्य। अपने को इस श्रेष्ठ ड्रामा के अंदर हीरो एक्टर और मुख्य एक्टर समझते हो। मुख्य एक्टर्स के तरफ सभी का अटेंशन होता है, तो हर सेकंड की एक्ट अपने को मुख्य एक्टर समझते हुए बजाते हो। जो नामी ग्रामी एक्टर्स होते हैं उन्हों में मुख्य तीन बातें होती हैं। वह कौन सी? एक तो वह एक्टिव होगा, और दूसरा एक्यूरेट होगा, और तीसरा अट्रैक्टिव होगा। एक्टिव, एक्यूरेट और अट्रैक्टिव, ये तीन बातें नामी ग्रामी एक्टर्स की मुख्य हैं। अब सुनो, एक एक की डिटेल भी बाबा सुनाएँगे। ये तीनों बातें नामी ग्रामी एक्टर्स में अवश्य होती हैं। तो ऐसे अपने को नामी ग्रामी व मुख्य एक्टर समझते हो। अट्रैक्ट किस बात पर करेंगे? अब सुनिए, पहले अट्रैक्टिव बाबा ने लिया। अट्रैक्ट किस बात पर करेंगे? हर कर्म में, हर चलन में रूहानियत की अट्रैक्शन हो। जैसे कोई शरीर में सुंदर होता है तो वह भी अट्रैक्शन करते हैं, वह भी अट्रैक्शन करते हैं ना अपने तरफ। ऐसे ही जो आत्मा स्वच्छ है, आत्मिक बल वाली है, वह भी अपने तरफ आकर्षित करती है।
जैसे आत्मा ज्ञानी महात्माएँ, हम्म, आत्मज्ञानी महात्माएँ आदि भी द्वापर आदि में अपने सतो प्रधान स्थिति वाले थे, तो उन्हों में भी रूहानी आकर्षण तो था ना, जो अपने तरफ आकर्षित करके औरों को भी इस दुनिया से अल्पकाल के लिए वैराग्य तो दिला देते थे ना। जब उल्टे ज्ञान वालों में भी इतनी अट्रैक्शन थी, तो जो यथार्थ और श्रेष्ठ ज्ञान स्वरूप हैं उन्हों में भी रूहानी आकर्षण व अट्रैक्शन रहेगी ना। शारीरिक ब्यूटी नजदीक व सामने आने से आकर्षण करेगी, लेकिन रूहानी आकर्षण दूर बैठे भी किसी आत्मा को अपनी तरफ आकर्षित कर देती है। हम्म, दूर बैठे भी लाइट और माइट आपकी दूर दूर तक पहुंचेगी। इतनी अट्रैक्शन अर्थात रूहानियत अपने आप में अनुभव करते हो, ऐसा अनुभव करो जैसे मुझ आत्मा का प्रकाश चहुं ओर विश्व भर में पहुंच रहा है। ये अट्रैक्शन। ऐसे ही फिर अब दूसरा शब्द लो, ऐसे ही फिर एक्यूरेट भी हो। एक्यूरेट किसमें? अब बड़े ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो मनसा अर्थात संकल्प के लिए भी श्रीमत मिली हुई है, वाणी के लिए भी जो श्रीमत मिली हुई है, और कर्म के लिए भी जो श्रीमत मिली हुई है, इन सभी बातों में एक्यूरेट। मनसा भी अनएक्यूरेट ना हो। जो नियम है, मर्यादा है, जो डायरेक्शन है, उन सभी में एक्यूरेट और एक्टिव। तो जो एक्टिव होता है वह जिस समय जैसा अपने को बनाने चाहें, चलाने चाहें, वह चला सकते हैं, वह ऐसा ही रूप धारण कर सकते हैं। तो जो मुख्य पाठधारी हैं उन्हों में तीनों ही विशेषताएं भरी हुई रहती हैं। हम्म। कितना सुंदर एक्यूरेट का बाबा ने अर्थ बताया। हाँ, जो श्रीमत मिली हुई है संकल्प के लिए, वचन के लिए, कर्म के लिए, और जो नियम मर्यादाएं हैं उन्हीं उन सब में एक्यूरेट बनना है और एक्टिव भी बनना है। तो जो मुख्य पाठधारी है उन्हों में तीनों ही विशेषताएं भरी हुई रहती हैं।
इसमें ही देखना है कि इनमें से कौन सी विशेषता किस परसेंटेज में कम है। स्टेज के साथ साथ परसेंटेज को भी देखना है। रूहानियत है, आकर्षित कर सकते हैं, लेकिन जितनी परसेंटेज होनी चाहिए वह है। अगर परसेंटेज की कमी है तो इसको संपूर्ण तो नहीं कहेंगे ना। पास तो हो गए, फिर भी मार्क्स के आधार पर नंबर तो होते हैं ना। थर्ड डिवीजन वाले को भी पास तो कहते हैं, लेकिन कहाँ थर्ड वाला और कहाँ फर्स्ट क्लास, फर्क तो है ना। तो अब चेक करना परसेंटेज को। हम्म? स्टेज तो अब नेचुरल बात हो गई, क्योंकि प्रैक्टिकल एक्ट में स्टेज पर होना। अब सिर्फ परसेंटेज के आधार पर नंबर होने हैं। आज बहुत बड़ा संगठन हो गया, जैसे बाप को भी समान बच्चे प्रिय लगते हैं। सबसे प्रिय कौन? जो बाप समान बन गए हैं और जो बाप समान स्थिति पे स्थित रहते हैं वो सबसे प्रिय। आप लोग आपस में भी एक समान मिलते हो ना, तो इस तारों का मेला भी बहुत अच्छा लगता है। हाँ, कैसे मधुबन जब जाते हैं डायमंड हॉल में बीस हजार सितारे झिलमिल झिलमिल चमक रहे होते हैं, और फिर कैसे बाप दादा आके ज्ञान सूर्य सब सितारों को प्रकाशित करते हैं। कितना वंडरफुल वो सीन होता है। तो बाबा कहते सितारों का मेला भी बहुत अच्छा लगता है ना। संगम युगी मेला तो है ही, लेकिन उस मेले में भी यह मेला है। एक है रोज की रूटीन वाला मेला, लेकिन मेले में भी ये मेला बाबा कहते मेले के अंदर जो विशेष मेला लगता है वह फिर ज्यादा प्रिय लगता है। बड़े-बड़े मेलों के अंदर भी फिर एक विशेष स्थान बनाते हैं जहां सभी का मिलन होता है। संगम युग बेहद का मेला तो है ही, लेकिन उसके अंदर भी यह स्थूल विशेष स्थान है। कौन सा? मधुबन। एक स्थान बनाया हुआ है इस मेले में जहां सब मिलते हैं, जहां समान आत्माएं आपस में मिलती हैं। हर एक को अपने समान व समीप आत्माओं से मिलना जुलना अच्छा लगता है। विशेष आत्माओं से मेला बनाने लिए स्वयं को भी विशेष बनना पड़े। कोई विशेष हो, कोई साधारण हो, वह कोई मेला नहीं कहा जाता।
बाप के समान दिव्य धारणाओं की विशेषता धारण करनी है। बाप से जो पालना ली है इसका सबूत देना है। बाप ने पालना किस लिए की? विशेषताएं भरने के लिए। लक्ष्य हो और लक्षण ना आवे तो इसको क्या कहा जाए? ज्यादा समझदार। एक होते हैं समझदार और दूसरे होते हैं बेहद के समझदार। बेहद में कोई लिमिट नहीं होती है। हाँ, इसलिए ऐसा जो लक्ष्य हुए लक्षण ना आवे, हम्म, ऐसा ज्यादा समझदार नहीं बनना है, लक्षण होने ही चाहिए। अच्छा।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।